मित्रों, weekly Current Affairs की क्लास में आपका स्वागत है। अभी तक आपने study with Sharan IAS को अगर सब्सक्राइब ना किया हो सब्सक्राइब कर लें और लाइक कमेंट एंड शेयर भी करें। आज की जो क्लास है पिछले हफ्ते की यानी तेरह से उन्नीस तक की जो current affairs है उसका निचोड़ है, उसमें जो महत्वपूर्ण न्यूज आई हैं उसके बारे में है। इस समय इस क्लास में भी कुछ डाटा है जो आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। इसमें जैसे पहला है, पड़ोस नीति के तहत भारत ने कुछ विकास आवंटन किया है। पड़ोस नीति के तहत अपने पड़ोसियों को सहायता के लिए, जैसे हमारे पड़ोसी कौन-कौन से हैं, जैसे नेपाल है, म्यांमार है और भूटान है, इधर श्रीलंका है, मालदीव है, बांग्लादेश है। तो इन सब देशों को, इन सब देशों को चूँकि इनसे भारत सीधा-सीधा जुड़ा हुआ है तो इनको सशक्त करना, और ये अगर सशक्त रहते हैं तो भारत बाहरी जैसे चाइना आदि का हस्तक्षेप अगर इनमें कम रहता है, क्योंकि अगर भारत सहायता नहीं देगा तो क्या होगा, ये अपनी सहायता के लिए चाइना, पाकिस्तान आदि की तरफ देखेंगे और ये स्थिति भारत के लिए नुकसानदेह होगी, क्योंकि चारों तरफ से वैसे ही हम जानते हैं कि मोतियों की माला के जो एक, एक प्रतीक कहा जाता है कि मोतियों की माला बना रहा है ये, तो प्रशांत हिंद महासागर में पूरी तरफ हर जगह अपने अड्डे बना रहा है, जैसे चाहे पाकिस्तान में हो, ग्वादर पोर्ट हो, या यहाँ का श्रीलंका का हम्बनटोटा हो, यहाँ की पनबिजली परियोजनाओं में निवेश करना हो, चाइना हर जगह अपना घुसा हुआ, म्यांमार से सीधे एक कनेक्टिंग लाइन बनाना हो, तो चाइना जो है हर तरफ अपनी पैठ बना रहा। भारत चूँकि सीधा पड़ोसी देश है और उसकी सीमाएं सबसे ज़्यादा लंबी तो नहीं, लेकिन यह है कि काफ़ी सीमा मतलब दूसरे नंबर की है जो सीमा लगती है चाइना से, और हमेशा हमें तनाव बना रहता था। ऐसे में चाइना को एक तरह से मान सकते हैं कि चाइना को बैलेंस करने के लिए अपने पड़ोसियों के साथ उचित संबंध और उचित सहयोगपूर्ण सहयोगात्मक संबंध बनाए रखना ज़रूरी है, और वर्तमान सरकार ने इसके तहत पूरा ध्यान दिया है। इसने भूटान को चौबीस सौ करोड़ की सहायता दी है, मालदीव को विकास सहायता चार सौ करोड़ की, अफगानिस्तान को दो सौ करोड़ की, नेपाल को पाँच सौ पचास करोड़ की, मॉरिशस को चार सौ साठ करोड़ की, म्यांमार को चार सौ करोड़ की, श्रीलंका को एक सौ पचास करोड़ की, चाबहार बंदरगाह जो ईरान में है इसके लिए सौ करोड़ की। अब चौबीस सौ करोड़ सबसे ज़्यादा भूटान को मिला है, और दूसरे नंबर पर कौन सा है, नेपाल है, इसको मिला। हम जानते हैं कि इन दोनों भूटान के साथ भी अभी चाइना के साथ उसके भारत के साथ कुछ कंट्रोवर्सी हुई थी, चाइना के साथ सीधा इसने बात किया था भूटान ने, और जबकि भूटान की विदेश नीति का संचालन भारत के द्वारा होगा, ये ऐसा है। नेपाल ने भी चाइना में चाइना सीधे बात करना शुरू कर दिया था, इससे भारत और नेपाल में कुछ समस्याएं उत्पन्न हुई हैं। वो समस्याएं उस उन समस्याओं को वर्तमान सरकार ने धीरे-धीरे सॉर्ट आउट किया है। तो ऐसे में ये सहायता बहुत ज़रूरी है।
कुल जो सहायता विदेशों को दिया गया है विकास सहायता के रूप में चौवन सौ आठ करोड़ रुपए। कितना? चौवन सौ आठ करोड़ रुपए विकास सहायता के लिए तेईस चौबीस में दिया गया है। तेईस चौबीस का डाटा है, कौन सा है? तेईस चौबीस का डाटा। भारत का निर्यात लक्ष्य, भारत ने अब तक जो निर्यात किया है 2009 में दो सौ इक्यानवे बिलियन, 2016 में 435 बिलियन डॉलर, 2023 में 760 बिलियन और 2030 तक 2000 करोड़ रुपए के निर्यात का लक्ष्य है। 2 लाख करोड़ रुपए के निर्यात का लक्ष्य है 2030 तक। ये लक्ष्य बहुत ज़रूरी है, ये आपको एग्जाम में आ सकता है। 2030 तक कितना? 2 लाख करोड़ रुपए या 2000 बिलियन डॉलर का लक्ष्य रखा गया है। इसके बाद 150 से अधिक देशों को भारत ने कोरोना काल में vaccine, PPE kit, oxygen concentrator, oxygen cylinder, मतलब इस तरह की बहुत सारी उपकरण जो चिकित्सा उपकरण इसे उपलब्ध कराए, 150 से अधिक देशों को उपलब्ध कराए हैं, सोच लीजिए। तो इससे भारत की साख में निरंतर वृद्धि हुई है वैश्विक स्तर पर। जो वर्तमान सरकार ने जो इस प्रयास किए हैं वैश्विक साख को निर्मित करने में, ये बहुत ही महत्वपूर्ण है और लगातार इसमें वृद्धि हो रही है। आईटी सेक्टर की बात अगर कुछ की जाए तो आईटी सेक्टर में दुनिया का सबसे बड़ा नेटवर्क अब कहाँ है? भारत में है। दुनिया का सबसे बड़ा नेटवर्क कहाँ है? भारत में है। और सबसे ज़्यादा इंटरनेट यूज़र इस समय इंटरनेट यूज़र्स की संख्या में दूसरा स्थान है। कितना, कौन सा स्थान है? इंटरनेट यूजर्स भारत में, भारत जो है दूसरे स्थान पर है। 19 अगस्त से यानी कल से शुरू हो गया है क्या? विश्व एथलेटिक चैंपियनशिप 2023। ये हो रहा है हंगरी के बुडापेस्ट में, हंगरी के बुडापेस्ट में हो रहा है विश्व एथलेटिक चैंपियनशिप। अभी तक इसमें केवल दो खिलाड़ियों ने पदक जीता है, पहला अंजू बॉबी जॉर्ज ने और दूसरा नीरज चोपड़ा ने। कौन? अंजू बॉबी जॉर्ज ने, दूसरा नीरज चोपड़ा ने। अंजू बॉबी जॉर्ज ने कांस्य पदक 2003 में जीता था लॉन्ग जंप में, और नीरज चोपड़ा ने 2022 में भाला फेंक में रजत पदक जीता था 2022 में। कुल इसमें 28 खिलाड़ी हैं। उम्मीद है कि कम से कम इस बार स्वर्ण इनसे नीरज चोपड़ा चूँकि भाग ले रहे हैं और ये ओलंपिक में स्वर्ण जीत चुके हैं भाला फेंक में, तो उम्मीद है कि इस बार भी स्वर्ण ले आ सकते हैं। विंध्यगिरी, स्वदेशी युद्धपोत विंध्यगिरी का 17 अगस्त को राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने कोलकाता के शिप बिल्डर्स एंड इंजीनियर्स में जलावतरण किया है। किसका? 17 अगस्त को कोलकाता से बिल्डर्स एंड इंजीनियर्स का, इंजीनियर्स में इन्होंने इसका विंध्यगिरी का, विंध्यगिरी की विशेषता यह है कि ये सतह से सतह पर मार करने वाली सुपरसोनिक मिसाइल से लैस है। सतह से सतह पर मार करने वाली सुपरसोनिक मिसाइल से लैस है। और दूसरा एंटी सबमरीन वेपन सिस्टम इसमें लगा हुआ है, यानी एंटी सबमरीन वेपन सिस्टम मतलब ये कोई अगर ऐसा ऑब्जेक्ट है जो हार्म पहुंचा सकता है तो उसको खोज करके, उसकी टोह लेकर के ये उसको नष्ट कर सकता है। इसमें 35 अधिकारियों को बैठने की जगह है और दो सैनिक इस पर तैनात किए जा सकते हैं। दो इमरजेंसी बोट इस पे है, इस पर दो इमरजेंसी बोट्स हैं और इसकी स्पीड जो है उनसठ किलोमीटर पर आवर है। विंध्यगिरी की ये स्वदेशी लगभग 75 परसेंट स्वदेशी तकनीक से निर्मित है। विंध्यगिरी विंध्यगिरी का जलावतरण हुआ सत्रह अगस्त को। ध्यान रखिएगा, ये पूछा जा सकता है एग्जाम में, जब भी एग्जाम में आएगा तो ये पूछा जा सकता है कि विंध्यगिरी का अभी जल्दी नौसेना को कौन सा युद्धपोत, स्वदेशी युद्धपोत सौंपा गया, तो वो कौन सा है? विंध्यगिरी। ये बार बार जब भी कोई जलावतरण होता है, कोई इस तरह का पोत स्वदेशी, विशेषकर स्वदेशी पोत या स्वदेशी कोई सेना को सौंपा जाता है या बनता है, तो परीक्षा में आ जाता तुरंत कि कौन सा पोत है, किस तरह का पोत है, उसकी विशेषता क्या है, उससे संबंधित कोई विशेषता अगर खास है तो पूछ ली जाती है। इसके बाद हम देखते हैं जो लॉन्च अभी चंद्रयान थ्री गया है लेकर के, चंद्रयान थ्री चार अगस्त को लैंड करेगा तो दक्षिणी ध्रुव पर चंद्रमा के, और उसके सबसे निचली, सबसे करीब की कक्षा में इसमें पहुंच चुका है। उसको भेजने के लिए लॉन्च पैड की ज़रूरत होती है और लॉन्च व्हीकल की ज़रूरत होती है, जिससे वो भेजा जाता है, सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल, जिससे वो उपग्रह को वहाँ पर या लैंड रोवर है जो उपग्रह को भेजा जाता है तो वो जाता है और नष्ट हो जाता है। उसको भेजने के बाद वो नष्ट हो जाता है, वहाँ पहुँचाने के बाद, उसका अच्छा पहुँचाने के बाद धीरे अलग हो जाता है, उसके बाद अंतरिक्ष में विचरण करता रहता है, ख़राब हो जाता है, नष्ट हो जाता है। लेकिन अब जो है भारत ने विदेश में, अमेरिका जैसे देशों में पहले से ही है, लेकिन भारत ने भी पुनः यूज करने लायक कि अंतरिक्ष में उपग्रह को स्थापित करने के बाद वो लौट आए और विमान की तरह भारत में वो पुनः वापस पृथ्वी पर लैंड करे, वो ऐसे लॉन्च व्हीकल का परीक्षण किया जा चुका है भारत में। और जल्दी ही, चूँकि अंतरिक्ष में मानव भेजने की जो कवायद है बिना इसके संभव नहीं है, क्योंकि जो लेके जाएगा उसको लेके आना आएगा नहीं तो फिर मानव आएगा कैसे, सीधी सी बात है। तो अगर मानव जाएगा तो आएगा, और आएगा तो उसके लिए एक जो लॉन्च व्हीकल है वो उसको सही रहना ज़रूरी है। हम जानते हैं कल्पना चावला की डेथ ऐसे ही हुई थी कि वापस जब आ रहा था वो लॉन्च व्हीकल अंतरिक्ष से लौट करके कल्पना चावला को लेकर गया था, तो वहाँ पर कोई तकनीकी खराबी की वजह से उसमें ब्लास्ट हो गया पृथ्वी की, क्योंकि कक्षा में जब प्रवेश करता है तो घर्षण की वजह से, चूँकि यहाँ हवा होती है और बहुत तेज़ गति होती है उसकी, तो हवा की वजह से जो है वो बहुत तेज़ गर्मी हुई और कहीं टाइल्स निकली हुई थी, वहाँ से गर्मी अंदर गई और पूरा ब्लास्ट हो गया। तो उस लॉन्च जो रीयूजेबल लॉन्च व्हीकल है उसके परीक्षण भारत ने कर चुका है। अभी तक इसको हम देखें कैसे कैसे क्या क्या लॉन्च व्हीकल का विकास कैसे है, वो पहले कौन सा आया, पहले सॉरी, सबसे पहले कौन सा आया? इसरो का, इसरो का सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल एसएलवी। सबसे पहले एक्चुअल में इसमें आया एसएलवी। कौन सा आया? एसएलवी, सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल, ठीक। ये सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल सबसे पहले बनाया गया। दूसरा बना A S L V, A S L V augmented या संवर्धित, आगुमेंटेड सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल या संवर्धित सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल, ठीक। ये दोनों पहले सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल बना, फिर आगुमेंटेड सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल बना। ये दोनों 150 किलोग्राम भार को, कितना, 150 केजी के उपग्रह को पृथ्वी की निचली कक्षा में स्थापित कर सकते थे, पृथ्वी की निचली कक्षा में, निचली ऑर्बिट में। लेकिन इससे हमारी उद्देश्य पूरा नहीं होता था। तो अगला आया तीसरे नंबर पर पीएसएलवी। पीएसएलवी का भारत ने विकास किया, PSLV polar satellite launch vehicle या ध्रुवीय सैटेलाइट प्रक्षेपण यान, ध्रुवीय प्रक्षेप सैटेलाइट प्रक्षेपण, ध्रुवीय उपग्रह प्रक्षेपण यान। तो इसके द्वारा इसके चौवन मिशन हुए हैं जिसमें बावन सफल रहे, चौवन में बावन सफल रहे, बावन सफल रहे। इससे जो महत्वपूर्ण यान गया चंद्रयान एक को कब भेजा गया? 2008 में पीएसएलवी से भेजा गया। मार्स आर्बिटर को मार्स अभियान ये 2013 में इसी से भेजा गया पीएसएलवी से, ठीक। इसके बाद चौथा है जीएसएलवी, जीएसएलवी जियो सिंक्रोनस। अच्छा, यहाँ पीएसएलवी में एक चीज़ और हुई था कि अभी तक इन दोनों में A S L V A S L V में ठोस द्रवीय ईंधन का प्रयोग नहीं होता था, लेकिन इसमें लिक्विड स्टेज का भी पीएसएलवी में लिक्विड स्टेज का स्टेज का भी प्रयोग किया गया, जो ईंधन ले जाने में, ईंधन का उपयोग करने में बहुत ही सहूलियत इससे होने लगी। जियो सिंक्रोनस सिंक्रोनस satellite launch vehicle. इसका विकास हुआ हैवी, अभी तक हैवी वहाँ हैवी जो उपग्रह थे नहीं जा पाते थे। अब यहाँ geosynchronous satellite orbit satellite launch vehicle से हम दस हज़ार के जी तक के उपग्रह पृथ्वी की कक्षा में स्थापित कर सकते थे, कर सकते हैं पृथ्वी की कक्षा में, ठीक, पृथ्वी की ऑर्बिट में। और इसके अलावा M K three mark three जैसे हमारे जो इसके संस्करण हैं, इससे हम बहुत हैवी उपग्रह को पृथ्वी की निचली कक्षा में स्थापित कर सकते हैं। इसके बाद इसके 18 मिशन कुल रहे, 18 मिशन हुए अभी तक जी एस एल वी के। पांचवें की बात करते हैं तो एस एस एल वी, एक इसका विकास किया एस एस एल वी। हम जानते हैं set small satellite satellite launch vehicle. इसकी ज़रूरत क्यों पड़ी स्मॉल सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल? इसका कारण ये है कि जैसे किसी देश को अपने उपग्रह भेजने हैं, अब उपग्रह भेजना है, छोटा उपग्रह है, लागत बहुत आती है, पूरा लॉन्च जा लॉन्च व्हीकल जाती है, नष्ट हो जाती है और अंतरिक्ष में भेजना उसका करोड़ों रुपए लागत आती है। तो ऐसे में छोटे-छोटे ऑर्बिट, छोटे-छोटे सैटेलाइट्स को भेजने के लिए हम इतना ज़्यादा खर्च नहीं कर सकते हैं कि उस सैटेलाइट की जितनी उपयोगिता है उससे ज़्यादा हम खर्च कर देंगे उसको भेजने में, तो कोई मतलब नहीं। एक कहावत है, खैर छोड़िए। तो उसको इस वजह से विभिन्न देशों के जो छोटे-छोटे आर्बिट सैटेलाइट्स होते हैं उनको भेजने के लिए इसका विकास किया गया। इस छोटे-छोटे जो है कई 108 सैटेलाइट लेके भारत का एक उपग्रह गया था, एक लॉन्च व्हीकल गया था। तो ऐसे में इसका विकास किया गया ताकि हम कमर्शियल यूज के लिए इसका यूज कर सकें, कम लागत में कई देशों के कई सैटेलाइट्स भेजे जा सकें, इसलिए इसका विकास एस एस एल वी का स्मॉल सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल। उसके बाद अंतिम जो विकास हुआ reusable R S L V, reusable satellite launch vehicle. वही हमने जो बताया कि अब लॉन्च व्हीकल जो जाएंगे इसका परीक्षण हो चुका, अभी भेजा नहीं गया भारत की तरफ से कोई भी, लेकिन अगर इस ये तैयार होगा तो भविष्य में चांद पर मानव भेजने की जो भारतीय अंतरिक्ष मानव भेजने की जो भारत की, भारत की परियोजना है, ये तभी सफल होगी जब reusable satellite launch vehicle, reusable पुनः पुनः पुनर्प्रयुक्त सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल या रीयूजेबल सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल का हम प्रयोग करेंगे, वहाँ पर जाएगा और पुनः अंतरिक्ष से लेके आएगा। फिर हम चंद्रयान पर, मंगल पर अब कभी मानव मिशन भेजते हैं तो, तो उसमें ये उपयोगी होगा।
तो इस तरह से इसका जो विकास है, इसरो का जो सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल का विकास है, वो इस तरह से यहाँ तक आकर के पहुँचा है अभी। और भविष्य में मंगलयान, मंगल पर या ब्रह्मांड के किसी अन्य ग्रह पर जहाँ पर मानव जीवन की संभावना हो सकती है, वहाँ तक मिशन भेजने की अगर संभावना कभी बनती है तो ऐसे में ये R S L V reusable satellite launch vehicle हमारे लिए मील का पत्थर साबित होगा और ये बेस का काम करेगा, आधार काम करेगा। यहीं से आगे इसके, इससे संबंधित आगे विकास हम कर पाएंगे। वीडियो अच्छा लगा like subscribe and share. Thank you for watching. हर शनिवार को पुनः जो अगले शनिवार को आज सेवन डेज की वीडियो आपको प्राप्त हो जाएगी current affairs की, और अगर ये लगातार देखते रहेंगे तो आपको निश्चित तौर पर फ़ायदा होगा। Thank you.